वंदे मातरम, नमस्कारम। आज इस सीरीज़ में हम इन्वायरमेंट इकोनॉमिक्स को देखने वाले हैं और इसमें मटेरियल बैलेंस मॉडल जो सबसे इम्पोर्टेंट मॉडल माना जाता है इन्वायरमेंट की, जिसको आयरिस एंड नीज ने 1909 से 17 के बीच में इसको दिया था। ये सबसे इम्पोर्टेंट मॉडल है फिजिकल या बोल सकते हैं कि मटेरियल बैलेंस को बताता है और ये क्या लिंकेज बताता है बिटवीन इन्वायरमेंट एंड इकोनॉमी, अर्थात जो इन्वायरमेंट है, जो पर्यावरण है और उसके अलावा जो इकोनॉमी है, हमारा जो ह्यूमन इकोनॉमी है वास्तव में, उसके बीच में ये लिंकेज को बताता है। चूँकि ये इकोलॉजिकल इकोनॉमिक्स में ही अगर आप देखें तो एक अप्रोच है इन्वायरमेंटल इकोनॉमिक्स। हमने बार बार इस बात को बताया है हर एक वीडियो में। तो ये क्या बता रहा है, इस मॉडल के अनुसार अगर हम देखें तो ये पूर्ण आर्थिक क्रियाएं, अर्थात जो पूर्ण आर्थिक क्रियाएं हैं, आ, क्या नाम है, कंजम्पशन है, प्रोडक्शन इत्यादि है, तो जो पूर्ण आर्थिक क्रियाएं ये आगतों तथा निर्गत, जैसे इट मीन्स कि इम्पोर्ट, इनपुट एंड निर्गतों अर्थात आउटपुट के बीच एक भौतिक संतुलन को बताता है। इसका मतलब क्या है भौतिक संतुलन का? इस भौतिक संतुलन को देखिए, इस, इसका मतलब ये है कि जो फर्म क्या करती है, प्रोडक्ट करती है, मतलब प्रोड्यूस करती है, ठीक है, वही उससे प्रोडक्ट्स निकलता है, वो हाउस होल्ड सेक्टर में आता है, वहाँ से जो हाउस होल्ड है ना, वहाँ से लेबर निकलता है जो फर्म में जाता है। और ये बार बार ये जो क्रिया है ना, इसे हम भौतिक संतुलन बोलते हैं वास्तव में। तो फर्म से हाउस होल्ड के बीच एक साइक्लिक प्रोसेस है और दोनों से वेस्टेज निकलता है, फर्म से भी वेस्टेज निकलता है और जो हाउस होल्ड कंज्यूम करता है उसका यूज करता है वहाँ से भी वेस्टेज निकलता है। तो दोनों तरीके से क्या हो रहा है, ये एक this is a cyclical process, अर्थात इनपुट आउटपुट आउटपुट प्रोसेस, यही पूरा आर्थिक क्रिया है। तो ये बता रहा है कि इसके भौतिक संतुलन को जो मटेरियल बैलेंस मॉडल समझाता है, और ये भी बताता है कि हाउ बोथ आर कनेक्टेड. कौन, एक भौतिक बैलेंस मॉडल है अर्थात मटेरियल बैलेंस मॉडल और दूसरा इन्वायरमेंट, ये दोनों कनेक्ट कैसे हैं। इस फिगर में आप पूरी तरीके से इसको देख सकते हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आएगा। इसमें अगर देखेंगे तो इसमें इन्वायरमेंट दिया गया है। देखिए सबसे पहले इन्वायरमेंट लिखा है, उसमें लिखा है supplies of renewable and non renewable resources and at sink for waste. देखिए ये बता रहा है इन्वायरमेंट के कार्य को बता रहा है, अर्थात रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल का क्या मतलब है। रिन्यूएबल वो होते हैं ना जो मतलब एक बार यूज करने के बाद फिर मिल जाते हैं, जैसे मान लीजिए एयर है, वाटर है, एक बार यूज करने के बाद मिल रहे हैं, ठीक है, इस समय। लेकिन नॉन रिन्यूएबल है जैसे कि कई चीज़ें हैं, जैसे मान लीजिए आपने फिश खा ली तो ख़त्म हो गए, समझ रहे हैं, फिश खा लिए तो ख़त्म हो गया। उसके अलावा पेड़ पेड़ काटे तो वो दैट इज़ आल्सो एग्जॉस्ट. उसके अलावा अगर हम देखें तो resources and sink for wastage, अर्थात जो हम लोग वेस्ट प्रोड्यूस करते हैं, अर्थात जो फर्म वेस्ट प्रोड्यूस करती है, फिर हाउस होल्ड सेक्टर जो वेस्ट प्रोड्यूस करता है, ठीक है, पॉल्यूशन जिससे उससे क्रिएट होता है, वो उसको सिंक फंक्शन के रूप में अर्थात डस्टबिन के रूप में काम करता है, उसको सोख लेता है। आप समझ ही रहे हैं कि एक और सिस्टम है। आप यहाँ पे भी एक चीज़ और देखेंगे कि यहाँ पे जो थर्मोडायनेमिक्स के दो मॉडल हैं, सबसे पहला ये है कि कोई भी जो मैटर है और एनर्जी है वो क्या हो सकता है, वो ना तो बनाया जा सकता है ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। हमने इसके पहले बताया जो गोल्डिंग ने बताया था, ठीक है। उसके, उसके बाद अगर आप देखें, ठीक है, उसके बाद अगर देखें तो दूसरा जो नियम है लॉ ऑफ एंट्रोपी, तो उसमें क्या है कि अगर कोई भी प्रोग्रेस होती है, मतलब कोई भी अगर एक्टिविटीज़ होती है, प्रक्रिया होती है पदार्थ के किसी एक भाव से उसको दूसरे भाव में अर्थात दूसरे स्थिति में बदला जाता है, तो क्या वहाँ से हीट निकलती है। ये बहुत ही खतरनाक चीज़ है। इसीलिए अगर आप देखें तो एक सबसे इम्पोर्टेंट थिंग है जो कहा जाता है that is quote is कि climate change is impact of global warming. तो ये ग्लोबल वार्मिंग क्यों हो रही, क्या क्लाइमेट चेंज क्यों हो रहा है? क्योंकि यह ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव है। ग्लोबल जो पूरा ग्लोब है अर्थात पृथ्वी है वो क्या हो रही है, गर्म हो रही है। That's why we face the problem of climate change, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और उसी को लेके ये सारी चीज़ें क्या हैं, अर्थात जो इन्वायरमेंटल इकोनॉमिक्स है या इकोलॉजिकल इकोनॉमिक्स है वो अस्तित्व में आया। तो ये देखना हमें बहुत ज़रूरी है। फिर अगर हम देखें ये मॉडल तो यहीं पे ख़त्म होता है, हमने केवल देखिए चार से पाँच मिनट में हमने इसको ख़त्म कर दिया है, लेकिन हमने बहुत ही आसानी से इसको समझाने का प्रयास भी किया है। I hope आप लोगों को पूरी तरीके से इस, ये समझ में आया होगा। जैसे ही हमारा आ, मतलब अभी कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है, जैसे सॉल्व होता है तो हम बोर्ड पे अपने लेक्चर्स को लेके आएंगे और फिर वहाँ पे कवर करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। वंदे मातरम।